हेलो गाइस, आज के वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं दोस्तों अपने स्कोर कार्ड की। दोस्तों SSC mts 2023 की। दोस्तों rank iq और वर्सेस Rank mitra. दोस्तों आप लोग सभी लोग जानते होंगे कि rank iq में ज़्यादा लोग पार्टिसिपेट करते हैं। सो दोस्तों वहाँ पर स्टूडेंट की संख्या ज़्यादा होती है और Rank mitra पर कम होती है। अगर आपने अभी तक Rank mitra पर नहीं चेक किया तो आप जाकर वहाँ से चेक कर लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, पहली बात तो अट्ठाईस हज़ार स्टूडेंट पर हमारा जो रैंक दिखा दे रहा है वो तीन हज़ार आठ सौ चौदह है। ये हमारा Rank mitra का अभी तुमको दिखाएंगे। ठीक है दोस्तों, इसका नॉर्मलाइजेशन जो है मेरा वो एक सौ दस नंबर का है। ठीक है दोस्तों, अभी मैं अभी और एनालाइज करूंगा, वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें। दोस्तों मेरा जो रॉ स्कोर था वो हमारा दोस्तों एक सौ चार नंबर था। नॉर्मलाइज्ड स्कोर जो हुआ था मेरा वो rank iq का एक सौ दस, मतलब कि Rank mitra और rank iq का डाटा बिल्कुल सेम है। ठीक है दोस्तों, अब आगे चलते हैं दोस्तों। दोस्तों हमारे फर्स्ट सेक्शन में तिरानवे नंबर बने थे और सेकंड सेक्शन में एक सौ चार नंबर बने थे। नॉर्मलाइज्ड स्कोर हमारा Rank mitra का एक सौ दस नंबर है। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों आप देखिए दोस्तों हमारी अट्ठाईस हज़ार में हमने कभी बताया था कितनी रैंक आ रही है, तीन हज़ार आठ सौ चौदह आ रही। शिफ्ट रैंक है छः सौ में से एक सौ सतहत्तर और कैटेगरी में रैंक आ रही दस हज़ार में से हमारी पंद्रह सौ आ रही। ठीक है, एवरेज स्कोर तिहत्तर है। ठीक है दोस्तों, और शिफ्ट वाइज है पचासी। ठीक है, कैटेगरी में हमारा चौहत्तर है एवरेज मार्क। देखिए कैटेगरी में हमारा एवरेज मार्क्स ज़्यादा ज़्यादा बना रहे हैं लोग। ठीक है दोस्तों, अब इसके बाद देखिए दोस्तों rank iq का नॉर्मलाइजर, बिफोर नॉर्मलाइजर दोस्तों हमारा पचपन हज़ार पर डेटा है, अपडेट हो चुका हमारी। अब यहाँ पर रैंक बढ़ गई है, मतलब कि गिर गई है और ज़्यादा बेकार हो गई है। यहाँ आठ हज़ार थी, अब नौ हज़ार पहुँच गया है समथिंग। ठीक है, और नॉर्मलाइजेशन के बाद बहुत बेकार ही दिखा रहा है दोस्तों। अब यहाँ पर ऐसा क्यों हो रहा है दोस्तों, हार्ड शिफ्ट वालों को यहाँ पर ज़्यादा नॉर्मलाइजेशन मिल रहा है, जिसकी वजह से हमारी रैंक गिर रही है और हमारा नॉर्मलाइजेशन बढ़ नहीं रहा है, इसकी वजह से हमारा रैंक गिर रही है। तो दोस्तों कैटेगरी में रैंक है हमारी सात हज़ार पाँच सौ छाछाठ चौबीस हज़ार लोगों में से। ठीक है दोस्तों, दोस्तों यहाँ पर तो, तो ठीक था। अब दोस्तों अपकमिंग के लिए जो हमारा ssc mts आ रहा है उसमें से वैकेंसी ही नहीं है। कितनी वैकेंसी है, बारह सौ वैकेंसी। जब बारह हज़ार में इतनी दिक्कत है तो बारह सौ में कितनी दिक्कत होगी। तो दोस्तों I hope इसे हमारी बात को समझ रहे होंगे। दोस्तों अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। दोस्तों हमारा तो शिफ्ट सरल था, सत्रह मई थर्ड शिफ्ट था दोस्तों। और दोस्तों हमारे जीके में कितने सही हुए थे, जीके में हमारे उन्नीस सही हुए थे और पाँच रॉन्ग हुए थे। ऐसा ही हमारा सेम इंग्लिश में था, उन्नीस इंग्लिश में सही थे और पाँच हमारा जीके में रॉन्ग हुआ था। तो टोटल हमारा दोस्तों अड़तीस क्वेश्चन सही हुए थे, दस रॉन्ग हो गए थे। नॉर्मल मतलब नेगेटिव मार्किंग के बाद हमारा एक सौ चार नंबर हुआ। ये दोस्तों ठीक था। मेरा जो शिफ्ट था वो ईजीएस्ट थोड़ा हल्का सा हल्का सा मॉडरेट था, ज़्यादा नहीं, मतलब ईजी से हल्का सा ऊपर था, ठीक है दोस्तों। इसलिए हमें छः नंबर का नॉर्मलाइजेशन देखने को मिल रहा। आप लोग अपना बताएं कितना नंबर का नॉर्मलाइजेशन मिल रहा। अगर ऐसे ही ऐसा ही बिल्कुल डाटा ऐसे ही सब कुछ रहा तो मतलब बाहर, इसमें कोई राय नहीं, ठीक है दोस्तों। दोस्तों आप आप लोग बताएं किस एग्जाम की तैयारी के बारह सौ में कितना नंबर लाना चाहेंगे। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के पास शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।